आज प्रभु राम का गुणगान कर रहे हैं। वो जो सनातन संस्कृति पर सवाल खड़े किया करते थे, 2017 में आपने कहा था कि मंदिर का निर्माण करो, आज मंदिर का निर्माण हो गया है, आज अयोध्या चमक रही है, अयोध्या में विकास की एक शुरुआत हो गई है, आज काशी चमक रही है। मैंने 22 जनवरी को राम भक्तों की आंखों में खुशी के आंसू देखे। मैंने उन लोगों के काले कारनामों को देखा है जिन्होंने राम भक्तों के लहू से अयोध्या को लहूलुहान किया था। माँ सीता की अग्नि परीक्षा भी बार बार नहीं होनी चाहिए। अयोध्या का बदला स्वरूप दुनिया को आकर्षित कर रहा है। ये तमाम बातें सीएम योगी ने कही हैं और अब राम मंदिर में उन्होंने विधिवत दिए जलाए हैं और आप cm yogi adityanath को दीपोत्सव की शुरुआत करते हुए देख सकते हैं। प्रभु राम की नगरी में पहला दिया राम मंदिर में जलाया गया है cm yogi adityanath के हाथों। साथ ही साथ बाकी भी वीआईपी मेहमान भी यहाँ पर मौजूद हैं और सभी राम के दरबार में आकर दीपोत्सव की शुरुआत कर रहे हैं। पहला दिया प्रभु राम के दिव्य और भव्य मंदिर में जलाया गया है। इसके बाद समूची अयोध्या में दीपोत्सव की शुरुआत हो जाएगी। हर घर दिए जलाए जाएंगे। अयोध्या के कोने-कोने में दियों की रोशनी देखने को मिलेगी। सरयू तट दियों की रोशनी से जगमग हो उठेगा। राम की पैड़ी पर लाखों दिए क्रमबद्ध तरीके से रखे गए हैं, वो जगमग हो उठेंगे। माँ सरयू की महाआरती होगी, क्योंकि बहुत खास मौका, बरसों बरस इंतजार किया गया इस खास क्षण के लिए जब रामलला गर्भगृह में विराजमान हों और उनके आगमन के बाद पहला दीपोत्सव हो रहा हो तो बहुत खास हो जाना स्वाभाविक है। तीन तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। जो पहली तस्वीर आप देख पा रहे हैं, दीपोत्सव की औपचारिक शुरुआत करते हुए cm yogi adityanath राम मंदिर में पहला दिया राम मंदिर परिसर में उनकी तरफ से जलाया गया। दूसरी तस्वीर पूरी अयोध्या की एरियल व्यू की तस्वीरें आप देख पा रहे हैं, कैसे रामकथा पार्क से लेकर राम की पैड़ी तक दिव्यता और भव्यता देखने को मिल रही है, वो आप दूसरी तस्वीर के जरिए देख सकते हैं। तीसरी तस्वीर गर्भगृह में जाकर विधिवत उन्होंने प्रभु श्री राम की पूजा की है, आरती उतारी है, रामलला के दर्शन किए हैं cm yogi adityanath ने। बहुत खास यह दीपोत्सव हर बार से अलग, 1100 वैदिक विद्वान महाआरती में शामिल होंगे। त्रेता युग की अयोध्या की चमक इस बार दीपावली से पहले देखने को मिल रही है। 30 अक्टूबर को यानी आज के दिन अयोध्या में हो रहे आठवें दीपोत्सव को लेकर पूरे देश की नज़रें प्रभु राम की इस पवित्र नगरी पर टिकी हुई हैं। एक साथ दो विश्व रिकॉर्ड यहां पर बनाए जाने की तैयारी है। 25 लाख दिए जहां एक तरफ जलाए जाएंगे, तो साथ ही साथ ये आठवां दीपोत्सव होगा जिसे सरकार दिव्य और भव्य बना रही है। 25 लाख दिए जलाकर विश्व रिकॉर्ड।